So very good afternoon to everyone. आइए एक चर्चा करते हैं बहुत महत्वपूर्ण, science vs religion. धर्म बड़ा है या साइंस बड़ी है? <clears throat> वो कहते हैं कि धर्म तो सिर्फ मान्यताओं पर आधारित है और धर्म का कोई आधार नहीं है, जो बुद्धिमान है, और साइंस तो फैक्ट्स पर बेस्ड है। <clears throat> ठीक है, साइंस किस पे? फैक्ट्स पर। हमने प्रूफ किया, हमने ऑब्जर्व किया, हमने हाइपोथेसिस बनाई, हमने ऑब्जेक्टिव लिया, हाइपोथेसिस बनाई, फिर हमने एक्सपेरिमेंट किया, फिर हमने उसको कंक्लूड किया और हमने फैक्ट्स बनाए और फिर उसके बाद हमने कंक्लूजन निकाला कि ऐसा है <clears throat> कि नमक में ऐसा है, एन ए में सोडियम में इतने इलेक्ट्रॉन है, क्लोरीन ऐसे है, फिर इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड बना। तो हमने ये सिद्ध किया, तो हमने कहा ये सही है क्योंकि दिख रहा है। ठीक है, तो हमने कहा साइंस सही है, साइंस फैक्ट को कहती है। पर अगर ऐसा कहीं हो कि तुम्हारी आँखों के ही ऐसी चीज़ लगा दी गई हो कि तुम्हें ठीक से दिखाई ना देता हो, अगर मैं तुमसे ये कहूँ जो तुम देखते हो वही गलत हो, तुम जिस रंग का चश्मा पहन लेते हो, मान लो नीला चश्मा पहन लो तो नीली वर्ल्ड दिखाई देगी, कहीं ऐसा तो नहीं बनाने वाले ने वो इतनी बड़ा, इतना बड़ा साइंटिस्ट है उसने तुम्हारे आगे ही एक आँखों के आगे एक पर्दा लगा दिया हो तो तुम्हें दिखाई ना देता हो ठीक से, जो तुम देखते हो वही वही गलत हो। <clears throat> देखो मैं तुम्हें बताऊं, <clears throat> परमेश्वर एक वैज्ञानिक है, मेरी बात मान लेना। परमेश्वर एक वैज्ञानिक है, बहुत बड़ा, बहुत ही बड़ा, तुम कल्पना नहीं कर सकते, मैं तुमसे सच कहता हूँ, इतना बड़ा। और ये जो चर्चा है कि धर्म बड़ा है कि साइंस बड़ी है, तो मैं तुम्हें बता देता हूँ, ना तो धर्म बड़ा है, ना साइंस अलग है धर्म से, ना धर्म अलग है साइंस से। Science is religion, religion is science. ठीक है, <clears throat> इसको ऐसे समझो कि मैं तुमसे बोल रहा हूँ। ठीक है, इसमें साइंस है कि रिलीजन है? तुम कहोगे मेरे अंदर फिजियोलॉजिकल प्रोसेस चल रही है, रेस्पिरेशन, फलाना ढिमाका, circulation and all, nervous system काम कर रहा है, that's why I am speaking to you. Okay, that is how we are communicating actually, through systems, through eyes, through senses. Okay, I am communicating with you. Now the point is, what actually is this communication is? <clears throat> Okay, and whom I am talking to and whom I am, uh, you know, making you learn, whom I am make, uh, going to learn it. Okay, so the fact is that this whole process is a science, but this is a religion. <laughs> Yes, science और रिलीजन एक ही है। अब पूछो कैसे, इसको और समझो। <clears throat> देखो, जैसे मान लो, पहले गीता का उदाहरण ले लो। गीता के कुछ अध्यायों में कृष्ण ने लिखा है कि ज्ञान ज्ञान से श्रेष्ठ है, ध्यान ध्यान से श्रेष्ठ है, कर्म फलों का परित्याग। और फिर वो ये भी कहता है कि विज्ञान बहुत श्रेष्ठ है, ठीक है। और वो एक जगह एक टर्म का इस्तेमाल करता है, उसे कहता है वो परम विज्ञान, ठीक है। क्या कहता है? परम विज्ञान। यह परम विज्ञान है, ठीक है। ये जो तुम विज्ञान यहाँ देखते हो, इससे बड़ा भी एक विज्ञान है जो तुम्हारे यहाँ साइंटिस्ट दुनिया में लेबोरेटरी बना के यूनिवर्सिटीज़ में या इंस्टीट्यूट्स में वो प्रयोग करते रहते हैं। <clears throat> क्या प्रयोग करते हैं? कोरोना वायरस का अभी तक टीका तक बना नहीं पाए। <laughs> प्रयोग क्या करते हैं? हंसने वाली बात है, ठीक है। तो ये जो प्रयोग हो रहे हैं, ठीक है, जिसे तुम देख रहे हो संसारों में, इससे भी बड़ी एक साइंस है जिसकी तुम कल्पना नहीं कर सकते, जिसमें तुम बैठे हुए हो, वो पूरी साइंस है वो, ठीक है। जैसे मैं तुमसे बोल रहा हूँ, साइंस है, कोई रो रहा है, साइंस है। इसने क्या किया, भगवान इतना बड़ा साइंटिस्ट है, ही डेवलप्ड प्रोग्राम्स। और ये किया किसने? उसकी शक्ति ने। जैसे मान लो कोई रो रहा है बैठा हुआ, किसी को तुमने एक झापड़ मार दिया या ऐसे रो रहा है कोई दुख के मारे, वो एक प्रोग्राम है, समझ रहे हो? वो इमोशन एक प्रोग्राम है। जितना इमोशंस भी है तुम्हारे पास, वो सब एक प्रोग्राम है। तुम हंसते खेलते गाते रोते दिन भर जो भी सोचते हो वो सब एक प्रोग्राम कर रखा है। वो इतना बड़ा साइंटिस्ट है, समझ रहे हो? उसने सारी चीज़ों की प्रोग्रामिंग कर दी है कि एक आज प्राणी क्या सोच सकता है, कहाँ तक सोच सकता है, क्या सोच सकता है, कितनी तरह से सोच सकता है, क्या क्या कर सकता है, उसने उस सब के ऊपर कंट्रोल कर रखा है, ठीक है। तो तुम अगर कहते भी हो कि मेरी साइंस ने ये प्रूव कर दिया कि इसमें इसको डालो तो ये बन जाएगा, तो तुम, तुम बहुत छोटा सोच रहे हो, क्योंकि तुम ही एक साइंस हो। उसने, उसने तुम्हें ही एक प्रोग्राम बना दिया, तुम्हारे दिमाग में प्रोग्राम बैठा दिया माइंड, और उसकी कंडीशनिंग कर दी कि इससे ज़्यादा तुम नहीं सोच सकते, इससे ज़्यादा तुम जी नहीं सकते, इससे ज़्यादा तुम कर ही नहीं सकते, थक जाओगे तुम, ठीक है। तो अगर तुम ये सोचते हो कि धर्म साइंस से अलग है तो तुम बेवकूफ़ हो, क्योंकि धर्म के अंदर ही सारा साइंस है, धर्म ही पूरा साइंस है, समझे। अगर इसको हम ब्रॉड वे में कहेंगे तो जितना भी तुम धर्म देखते हो ये एक साइंस है। अब मान लो इसमें बहुत सारे विद्वान लोग कहेंगे, जैसे कि हम कहें कि ऐसा हो जाए, ये ठीक हो जाए, हम उड़ जाएं। मान लो मैंने सोचा कि मैं उड़ जाऊं, ठीक है। <clears throat> अब तुम कहोगे मैं तो उड़ नहीं सकता, क्योंकि तुम तो ग्रेविटी का लॉ लगाओगे कि it is practically not possible. भाई आप उड़ के दिखा दीजिए, हम मान जाएंगे कि रिलीजन जो है वो बड़ा है साइंस से, न्यूटन ने लॉ ऑफ ग्रेविटी दिया। देखो मैं तुम्हें बताऊं, उस लेवल पर इसको प्रूव करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती जब तुम उस लेवल पे पहुँच जाओगे। और ये मैं तुम्हें बता दूँ, एक योगी उड़ भी जाते थे, कोई ख़ास बात नहीं है। अगर शरीर सहित उड़ने वाली तो वो ग्रेविटी के लॉ को कोई ख़ास बात नहीं है। ग्रेविटी का लॉ बहुत सारे लोग गलत कर चुके हैं, योगी उड़ते फ्लाई। ओके, इसमें त्रैलंग स्वामी को ही आप देख सकते हो, वो ऊपर ऊपर पानी में बैठे रहते थे या उड़ते थे, जीसस चलते थे। There are many examples, तो वो कोई ख़ास बात नहीं है। <clears throat> पर यहाँ पे ख़ास बात यह है कि तुम जहाँ तक भी सोचते हो, ठीक है, और जितना भी सोचते हो, उसकी एक लिमिट बना दी है। और वो बहुत बड़ा वैज्ञानिक है, मैं तुमसे फिर से कहता हूँ, क्योंकि जब तुम रिलीजन और साइंस को कंपेयर करने पे आते हो तो तुम बेवकूफ़ हो। साइंस और रिलीजन एक ही है, they are inter convertible, क्योंकि ये पूरा वर्ल्ड ही एक साइंस है, ठीक है। ये पूरा वर्ल्ड, हर आदमी, हर प्रोग्राम, हर चीज़, हर इमोशन, कहाँ पे क्या होगा, तुम किससे मिलोगे, तुम रोगे, हंसोगे, तुम प्यार करोगे, तुम क्या करोगे, तुम्हारे ये अंदर ये भरा हुआ है, तुम सोचो मोह भरा हुआ है, मोह भी तो प्रोग्राम है एक, मेरा बेटा, मेरा बच्चा, ये मेरा ये। इसे गौर से समझो, ये इतनी ज़बरदस्त साइंस है कि तुम कल्पना नहीं कर सकते। मैं तुम्हारे सामने बैठा बोल रहा हूँ, मैं एक प्रोग्राम हूँ, अब मेरी प्रोग्रामिंग कर दी, अब मैं कहूँ साइंस इसमें कहाँ है, अरे ये साइंस ही तो है और क्या है इसमें, रिलीजन थोड़ी ना मैं बोल रहा हूँ, ये अलग नहीं है, ठीक है। तो ये गलती कभी मत करो कि साइंस और रिलीजन अलग हैं। रिलीजन और साइंस एक ही है, ये पूरा वर्ल्ड ही एक साइंस है, ये पूरा यूनिवर्स ही एक साइंस है, और ये पूरा यूनिवर्स एक रिलीजन भी है, ठीक है। तो धर्म, ये कहना कि धर्म अधिक शक्तिशाली है, साइंस अधिक शक्तिशाली है, गलत है। ये दोनों एक ही हैं, ठीक है। ये सब, ये परम वैज्ञानिक भगवान जो परमेश्वर जो सबसे बड़ा वैज्ञानिक है, ये उसका एक निर्माण कार्य है। आओगे, बैठोगे, देखोगे, करोगे, कुछ होगा, ये सोचो वो सोचो, और फिर चले जाओगे। कहाँ गए कहाँ से आए कुछ पता नहीं, बस ऐसा ही। ये एक गायब की साइंस है, है कि नहीं कमाल का साइंस। इतना बड़ा साइंस का मैजिक तुम्हारे सामने होता है, तुम आते हो, जाते हो, चले जाते हो, और पता नहीं क्या क्या सोच के करते रहते रहते हो। जैसे मान लो तुम किसी लड़की के प्यार में पड़े हो तो पता नहीं उससे क्या क्या बातें करते रहते हो, तो वहीं खुद समझ में नहीं आएगा, पता नहीं उलूल जुलूल टाइप की बातें। लेकिन सारी चीज़ें प्रोग्राम्ड है कि काम की इतनी बातें होंगी, क्रोध में इतनी बातें होंगी, लोभ की इतनी बातें होंगी, मोह की इतनी बातें होंगी, ये इसमें ऐसे होगा, इस एज में ये होगा। है तो साइंस ही। टीन एज में ऐसा करोगे, टीन एज में एक आध संबंध, दो तीन संबंध रखोगे, कुछ गड़बड़ सड़बड़ करके फिर परेशान होकर के फिर थोड़ा मैच्योरिटी आएगी, फिर ठीक हो जाओगे। थोड़ी देर में एज आएगी तो थोड़ा सा पढ़ाई करोगे, पैसे कमाओगे, फिर उसके बाद ये नौकरियाँ शादी वादी करोगे, बच्चे बच्चे पालोगे। कितना भीड़ प्रोग्राम है तुम्हारे साथ, और तुम कहते हो कि साइंस और रिलीजन अलग है। उस परम सब सुप्रीम कॉन्शियसनेस ने तो ऐसा प्रोग्राम रच दिया है कि जिसका कोई तोड़ ही नहीं है। समझ रहे हो? There is no you know breaking, उसमें कोई तोड़ ही नहीं निकाल सकता उसका। You can't you know understand what actually is happening in this world. ये ये बेहद मुश्किल चीज़ है। तो ये मानना कि रिलीजन और साइंस अलग है, एक बेवकूफ़ी है। ये सब एक है और ये सब साइंस ही है और ये सब रिलीजन ही है, ठीक है। चलो, thank you.